नमस्ते दोस्तों, आप सबका एक बार फिर से स्वागत है आपके अपने YouTube चैनल Satya Sanatan में। आप लोगों ने विश्वानी सेवा फाउंडेशन को जो प्यार दिया है वो अप्रतिम है, लेकिन मेरी आप सभी से अपील है कि गुरुकुलों का पुनरुत्थान और पुनर्निर्माण करने के लिए हमारे इस क्यूआर कोड को स्कैन करके विश्वानी सेवा फाउंडेशन के हाथों को मजबूत बनाएं। आज का हमारा जो वीडियो है वो है Israel और फ़लस्तीन के आतंकवादी संगठन हमास के बीच चल रहे युद्ध के ऊपर। और इसी दौरान बताया जा रहा है कि सुपरस्टार, विश्व के प्रथम सुपरस्टार और एक तरीके से कहा जाए कि सुपर ह्यूमन Benjamin netanyahu की आने वाली फिल्म भी अब रिलीज होने वाली है। फिल्म का नाम है सपाट चपटी धरती और इसमें गाना भी बनाया गया है कि गाजा मेरे गाजा Israel में समाजा। लेकिन इसके ऊपर मुझे एक आपत्ति है कि इस फिल्म के अंदर केजीएफ का एक डायलॉग भी चुरा करके लगाया गया है। वो डायलॉग जो आप सभी की ज़बान पर चढ़ा हुआ है और वो है violence violence violence, I don't like violence but violence likes me. Israel बिल्कुल आराम से अपना काम कर रहा था, लेकिन इसी दौरान अपने आप को बड़ा ही शांतिप्रिय कौम का बताने वाले हमास के आतंकवादियों ने Israel के ऊपर ताबड़तोड़ 5000 रॉकेट दागे। इनमें से तकरीबन 55 जो बॉम्ब थे वो उसी समय पर नीचे तक पहुंच पाए। बाकी को आपको सबको पता है कि आयरन डोम ने हवा में ही उनको नष्ट कर दिया और उनमें से भी तकरीबन 30 से 32 ऐसे थे जो निशाने पर लग पाए। लेकिन इसमें भी अभी तक बताया जा रहा है कि तकरीबन 900 लोग मारे जा चुके हैं और 150 इजरायली लोग फिलिस्तीनी आतंकवादी, कहिए कि इस्लामिक आतंकवादी संगठन हमास के कब्जे में हैं। आप वो सारे वीडियोस देख चुके होंगे जिनमें कि छोटे-छोटे बच्चों को कैद में डाला गया है, महिलाओं को पूरी तरीके से नग्न करके उनकी परेड निकाली गई है, गाड़ी के पीछे डाल करके उनको घुमाया जा रहा है, फिर उनकी गर्दनों को रेता जा रहा है। अर्थात वो कौम जो कहती है कि हमारे यहाँ पर महिलाओं का सम्मान होता है, हम किसी के ऊपर कोई हमला नहीं करते, हम किसी भी बेगुनाह को नहीं मारते, Israel कुछ भी नहीं कर रहा था। हमास ने सिर्फ और सिर्फ अपनी तैयारी करी और हमले शुरू कर दिए। देखो, हमास की जो मेंटालिटी है वो मैं आपको बता देना चाहता हूँ, ये केवल हमास की मेंटालिटी नहीं है, ये पूरे विश्व के उन 180 करोड़ मोहम्मदीनों की मेंटालिटी है जो भी एक किताब, एक रसूल और एक खुदा में विश्वास करते हैं। ये क्या करेंगे कि सबसे पहले जाकर के किसी बेगुनाह को मारेंगे, जब उसके एवज में जब इनकी पिटाई होती तब ये विक्टिम कार्ड खेलने लग जाते हैं। हमास जो है वो हमेशा क्या करता है कि वो Israel को पहले हमला करता है। Israel जब अपनी जवाबी कार्रवाई करता है तब वो 56 देशों के सामने अपना कटोरा फैला देता है और फिर जकात के नाम पर पैसा मांगता है। यही नहीं, भारतवर्ष के भी सभी मुसलमान लोग इस बात में विश्वास करते हैं कि हमास बिल्कुल बेगुनाह है, उसकी कोई गलती नहीं है। अब बहुत सारे सोशल मीडिया एक्टिविस्ट, बहुत सारे यूट्यूबर्स इस बात को कह रहे हैं कि देखो झगड़ा चल रहा है Israel और हमास के बीच में, लेकिन इंडियन जो राइट विंगर्स हैं उनको बड़ा आनंद आ रहा है कि हमास मारा जा रहा है या फिलिस्तीन मारा जा रहा है, तो उनको इस पर नहीं बोलना चाहिए, बल्कि भारत के अंदर जो महंगाई है उस पर बोलना चाहिए, बेरोजगारी पर बोलना चाहिए, महिला सुरक्षा पर बोलना चाहिए, मणिपुर पर बोलना चाहिए। अच्छा, छत्तीसगढ़ पर नहीं बोलना चाहिए, राजस्थान पर नहीं बोलना चाहिए, दिल्ली पर नहीं बोलना चाहिए, पश्चिम बंगाल पर नहीं बोलना चाहिए, कर्नाटक पर नहीं बोलना चाहिए, तमिलनाडु पर नहीं बोलना चाहिए, कश्मीर पर नहीं बोलना चाहिए, या उन उन सब राज्यों पर नहीं बोलना चाहिए जहां जहां पर भी कांग्रेस या फिर विपक्ष की सरकार है, उनका ये कभी नाम नहीं लेते हैं। लेकिन दूसरी तरफ सारे के सारे भारतीय मुसलमान इस समय पर Israel को गाली देने, Israel का बहिष्कार करने और इजरायलियों को ब्राह्मण बताने, नाजीवादी बताने, फांसीवादी बताने और यही नहीं उनको संघी बताने में लगे हुए हैं। उनके आधार पर यह कहने में लगे हुए हैं कि यहूदियों और ब्राह्मणों का जब तक पूरी तरीके से सत्यानाश नहीं हो जाएगा इस धरती पर शांति नहीं हो सकती। और उसी के चलते इन्होंने भारतवर्ष में सवर्णों के ऊपर हमले करना और Israel पर यदि हमास हमले कर रहा है तो उन सबको जस्टिफाई करने में पूरी ताकत, पूरी फोर्स लगा रखी है। भारतवर्ष में रह करके ये लोग Israel के खिलाफ और हमास जैसे आतंकवादी संगठन के पक्ष में बोल सकते हैं क्योंकि इनकी किताब में ऐसा लिखा हुआ है, लेकिन कोई भी व्यक्ति जो भारत में रहता है वो इंसानियत के नाते Israel का समर्थन नहीं कर सकता है। इतना दोगलापन आपको इन कैप्टन मोमो के जो चेले चपाटे हैं इनके अलावा कहीं देखने को नहीं मिलेगा, क्योंकि इनकी किताब में ये बात लिखी हुई है। अब मैं आपको दो लाइन में Israel और पूरे इस्लामिक जगत की लड़ाई को समझाता हूं। देखिए, जब इस्लाम का उद्भव नहीं हुआ था उससे पहले थे क्रिश्चियन और उनसे भी पहले यहूदी थे। अर्थात जितना भी ये अब्राहमिक वर्ल्ड है उस सब के ऊपर यहूदियों का ही एक तरीके से शासन प्रशासन था। उसके बाद में ईसाई आए, उन्होंने यहूदियों को मारा। उसके बाद में इस्लामिक आए, उन्होंने यहूदियों को मारा और उनके जितने भी स्थान थे उन सबको छीन लिया। आज की तारीख में बात यह है कि इस्लामिक लोग अपने दादा यानी कि पोता अपने दादा को कह रहा है कि तूने मेरी जमीन के ऊपर कब्जा कर रखा है, वही दादा जिसकी मूत्र नलिका से इनका जन्म हुआ है, वही दादा जिनके रहमो करम से इन लोगों का अस्तित्व अस्तित्व में आया है, उसी दादा को ये आंख दिखा रहे हैं और कह रहे हैं कि तुम्हारी औकात क्या है, तुमने पूरे के पूरे अरब वर्ल्ड के एक क्षेत्र के ऊपर अपना कब्जा कर लिया है। अरब वर्ल्ड आप सभी जानते हैं कितना बड़ा है और उसमें से सुई की नोक के बराबर छोटा सा Israel, जहां पर उनकी सबसे पहली आस्था का केंद्र था, उसको वो बचाने का कार्य कर रहे हैं, लेकिन उनकी तीसरी पीढ़ी का इस्लाम उन्हीं को ही आंखें दिखा रहा है।
आप सभी को मालूम होना चाहिए कि पूरे विश्व के अंदर अभी तक जितने भी नोबेल अवार्ड गए हैं, खास तौर पर साइंस के आविष्कारों को लेकर के, उनमें से 25% से ज़्यादा जो नोबेल अवार्ड हैं वो इजरायलियों को, यहूदियों को मिले हैं, जबकि उनकी आबादी तकरीबन 90 लाख से 1 करोड़ के बीच में है। पूरी दुनिया के अंदर दूसरी सबसे बड़ी आबादी तकरीबन 180 करोड़ की, एक किताब, एक रसूल, एक खुदा को मानने वाले, लेकिन उनके पास में एक भी नोबेल अवार्ड नहीं है, खास करके किसी आविष्कार को लेकर के। एक मुसलमान जो पाकिस्तानी था वो भी कादियानी मुसलमान था, उसको मिल गया था, उसको भी पाकिस्तान से मार करके भगाया गया, उसने पाकिस्तान की नागरिकता छोड़ दी थी। ये है महान इस्लाम की निशानियां, जिनका सृजन से, निर्माण से कोई नाता नहीं, केवल और केवल विस्फोट और लोगों को, दुनिया को, जीवन को तबाह और बर्बाद करने से जिनका रिश्ता है, वो लोग दुनिया को कह रहे हैं, वो लोग खास करके हिंदुओं को समझा रहे हैं कि तुम लोग नाजीवादी हो, फांसीवादी हो, तुम कैसे हंस सकते हो कि जब हमास के आतंकवादी मारे जा रहे हैं। इन लोगों का दोगलापन आज आप देख रहे हैं, लेकिन जैसे कि मैंने इनका पूरा इतिहास पढ़ा है, मुझे 1400 साल का पूरा इतिहास याद है कि इनके कैप्टन से लेकर के आज जो चीची बच्चे और सपोले पैदा हो रहे हैं उन तक का भी दोगलापन मैं जानता हूं। इनकी किताबों में जैसा कि लिखा हुआ है कि धरती सपाट है, चपटी है। अब इनके दादा जान यानी कि यहूदियों, Israel ने भी ये बात ठान ली है कि अब हम पूरी की पूरी धरती सपाट और चपटी खाली प्लॉट बना करके ही दिखाएंगे। Israel की डिफेंस फोर्सेस ने भी एक ट्वीट करते हुए Israel के झंडे से 72 लिख दिया है। इसका अर्थ आप समझ सकते हैं, वो अपने पॉइंट को लेकर के बहुत क्लियर हैं कि तुम जिन 72 हूरों के लिए ये सारे काम करते हो, हम चुन चुन करके तुमको उन 72 हूरों के पास भेजेंगे। क्या भारतीय राजनेताओं, यहाँ के समाज सेवकों या जितने भी बुद्धिजीवी वर्ग हैं या हमारी डिफेंस फोर्सेस ही हैं, वो इस तरीके का कोई ट्वीट कर सकते हैं क्या? एक फिल्म में 72 हूर की बात आई थी तो उसको भी कटवा दिया गया था। ये फर्क है। सबसे बड़ी चीज मेरे मित्रों जो आपको जान लेनी चाहिए कि Israel, यहूदी और भारतवर्ष, ये दो ऐसी कौम और ऐसे देश हैं जिन्होंने कि इस्लामिक आतंकवाद को सबसे ज़्यादा झेला है। आप लोग इस बात को शायद नहीं जानते होंगे कि हिंदुस्तान के ऊपर उसी समय से हमले आरंभ हो गए थे जिस समय पर ईसाइयों के साथ क्रूसेड के जो काल थे उनके दौरान जब मुसलमानों को मुंह की खानी पड़ी थी, उनको लग गया पता कि अब हमारी यहाँ दाल गलने वाली नहीं, हमें भारतवर्ष की तरफ बढ़ना चाहिए। लेकिन वहाँ पर भी अफगानिस्तान के बॉर्डर पर ही जो हमारे क्षत्रिय राजा थे उन्होंने भी इनको सैकड़ों साल तक रोक करके रखा था। सोमनाथ की तबाही बहुत बाद में आई थी, वो भी तब जब भारतवर्ष उस समय पर इस्लामिक लोगों के प्रपंच में फंसना शुरू हो गया था।
मोहम्मद गोरी तब जीत पाया जब यहां पर ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती ने दरार डालनी आरंभ कर दी, वो भी तब जब उसने अपने फेक सूफिज्म में लोगों को फंसा लिया था। आप सभी जानते होंगे, एक वीडियो मैंने आप लोगों को बताया था कि विजयनगर साम्राज्य 300 साल तक अविजित रहा, लेकिन उनके अंदर जब सेक्युलरिज्म का कीड़ा उभरा तो दो मुसलमानों को उन्होंने तोपची बना लिया था और उन्होंने ही मुसलमानों को इनवाइट करके विजयनगर साम्राज्य के पिछले दरवाजे खोल करके तोप का रुख अपनी ही सेना की तरफ कर दिया था और अपने मोहम्मदीन भाइयों को विजय प्रदान की थी। वही चीजें Israel के साथ में हुई कि जब से इस्लाम का उद्भव हुआ है तब से लेकर के आज तक उनकी धरती, उनका देश ही नहीं बल्कि उनकी जनता भी इससे लगातार त्रस्त है और वही चीज भारतवर्ष, भारतवंशियों के साथ में है। ये दो देश और ये दो कौम जितना जल्दी हो सके इन जिहादी आतंकवादियों को समझ जाएं तो बेहतर, अन्यथा जो चीजें Israel में बमबारी करके वहां के सैकड़ों लोगों को मारने का कार्य इन लोगों ने किया है, वही कार्य आस्तीन के सांप, ये दीमक, ये नमक हराम कौम कल कभी भी कर सकती है। इससे बचाव का तरीका मात्र एक कि अपने शत्रु का बोध होना अत्यंत आवश्यक है। किसी भी प्रकार के सेक्युलरिज्म में ना फंसे, हम केवल उनको भाई समझते हैं, वो हमें चारा समझ करके निगल जाते हैं। आज जो Benjamin netanyahu ने चपटी धरती नाम की फिल्म रिलीज की है, जो उसमें बहुत बेहतरीन गाना जो उन्होंने गाया, गाजा मेरे गाजा Israel में समाजा, और वायलेंस का सही फेस दिखाने का काम किया है, उसके माध्यम से ही केवल और केवल शांति की स्थापना हो सकती है। अन्यथा जिस प्रकार की शांति की बात आजकल लोग करते हैं वो असंभव है। लेकिन लाहौल बिला कुव्वत कि अमेरिका के पूर्व राष्ट्रपति और दीन से इस्लाम बराक ओबामा ने भी अमेरिका की जनता से अपील की है कि वो Israel के साथ में खड़ी रहे और फलस्तीनी आतंकवादियों का सफाया करने में योगदान करे। अब उन भारतीय सपोलों का क्या होगा जो खाते यहाँ की हैं और डंक भी इसी भारतवंश को मारते हैं, उनका क्या होगा जो कह रहे थे कि पूरी की पूरी उम्मा जो है वो एक है। अब उनको भी संभल जाना चाहिए। इस वीडियो में सिर्फ इतना ही। अभी ये दीपावली लंबी चलने वाली है। बेंजामिन और इजरायली सेना अभी आराम से बैठने वाली नहीं है। भले ही फिलिस्तीन ने कहा हो कि हम बात करने को राजी हैं, तैयार हैं, लेकिन इजरायली और यहूदियों को ये बात मालूम है कि वो सबसे पहले पीठ में छुरा भोंकेंगे, जब पिटाई होगी तो माफी मांगेंगे और जब माफ कर दे जाएंगे तो सीधे गला रेतेंगे। इस चीज को आप भी जितना जल्दी हो सके समझ जाइए। ये वीडियो अगर आपको अच्छा लगता है, जानकारी से भरपूर लगता है, तो उसको सबके साथ में शेयर अवश्य करें। मेरे संग बोले सत्य सनातन वैदिक धर्म की जय। जय हिंद, वंदे मातरम।